आठ चार सौ चार सौ चार सौ। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब आपका मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का सवाल हो, आपके हर क्वेश्चन हर डाउट का मिलेगा तुरंत सॉल्यूशन, वो भी सीधा आपके व्हाट्सअप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का आठ चार सौ चार सौ चार सौ व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की फ़ोटो खींचिए और उसे crop कीजिए और 5 सेकेंड में उस क्वेश्चन का Video Solution आपको मिल जाएगा। क्लास छः से बारह IIT, JEE, NEET, CBSE board और सभी स्टेट बोर्ड के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन। नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और फाइनली राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा कक्षा दस Sanskrit का जो मॉडल पेपर है 2022 की बोर्ड परीक्षा के लिए वो आपके जारी हो चुका है। और इससे पहले मैंने कक्षा टेंथ के सभी विषयों का जो मॉडल पेपर है 2022 की बोर्ड परीक्षा के लिए वो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो उन वीडियो को भी आप देख सकते हैं और उन सभी वीडियो का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहां जाकर आप ऑल सब्जेक्ट के जो मॉडल पेपर है 2022 के लिए वो वहां पर जाकर आप अच्छे से तैयार कर सकते हैं। और यहां पर आप देख सकते हैं कि दो घंटे पैंतालीस मिनट इस बार आपका जो पेपर आने वाला है Sanskrit का बोर्ड परीक्षा 2022 में जो पेपर होने वाला है आपका Sanskrit का, तो उसमें आपको पेपर को हल करने में आपको जो टाइमिंग मिलने वाली है, जो समय मिलने वाला है दो घंटे पैंतालीस मिनट। और Sanskrit का जो पेपर आएगा वो आपके अस्सी नंबर का आएगा। तो यहाँ पर और इसी के अकॉर्डिंग, इस मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग ही आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 में Sanskrit का पेपर आने वाला है। तो कंप्लीट ये मॉडल पेपर आपको अच्छे से तैयार करना है और काफ़ी क्वेश्चंस हैं वो आपको इस मॉडल पेपर से आपको बोर्ड परीक्षा 2022 में जो Sanskrit का आपके पेपर होगा तो इसी मॉडल पेपर से काफ़ी क्वेश्चंस आपको Sanskrit के पेपर में देखने को मिलेंगे। तो ये पूरा मॉडल पेपर आपको अच्छे से तैयार करना है और वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। तो सबसे पहले पेपर में आपके खंड ए दिया गया है, तो खंड ए में आपके बहुविकल्पी प्रश्न हैं जिनका आपको विकल्प वाले जो मल्टीपल क्वेश्चन हैं जिनका आपको ऑप्शन दे रखे हैं और जो ऑप्शन आपका राइट है वो आपको अपनी कॉपी में लिखना है। और साथ साथ में आप इन क्वेश्चंस को स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या साथ साथ में अपनी कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो इसमें टोटल बारह क्वेश्चन है। उसके बाद में प्रश्न नंबर टू है जिसमें रिक्त स्थानों की आपको पूर्ति करनी है। और तीसरा प्रश्न है वो है आपके अपठित गद्यांश, यानी अधोलिखित अपठित गद्यांश पठित्वा और एत धारित प्रश्नानाम यथा निर्देशे उत्तराणि लिखत, यानी ये आपके गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश को आपको अच्छे से पढ़ना है और इसमें जितने भी आपके क्वेश्चन दिए गए हैं ऑल क्वेश्चंस आपको अच्छे से तैयार करने हैं। उसके बाद में पेपर में जो खंड ब दिया गया है, और खंड ब में आपके लघुत्तरात्मक प्रश्न हैं, तो ये भी आपको करने हैं जो आपके दो दो नंबर के हैं। और जिसमें प्रश्न नंबर चार आपको दिया गया है कि अधोलिखित पदयो संधि विच्छेद कृत्वा संधि नामापि लिखत, यानी आपको ये दो शब्द दिए गए हैं, इनकी आपको संधि करनी है और संधि विच्छेद करना है और संधि का नाम भी आपको लिखना है। और प्रश्न संख्या पाँच है आपके, इसमें भी आपको संधि विच्छेद किया हुआ है, आपको बनाना है अच्छे से, यानी संधि बतानी है आपको और संधि का नाम भी आपको बताना है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या छः है, जिसमें आपको समास विग्रह करना है और समास का नाम भी लिखना है। यहाँ पर भी आपको दो वाक्य दिए गए हैं, तो इन दोनों वाक्यों का आपको संधि जो समास विग्रह करना है और समास का नाम भी बताना है कि कौन सा समास है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या सात है, तो इसमें भी आपको जो विग्रह पद हैं उनका समास करके आपको समास का नाम लिखना है कि इनमें कौन सा समास है। और यहाँ पर भी आपको दो वाक्य दिए गए हैं। उसके बाद में प्रश्न संख्या आठ है, इसमें उपसर्ग को अलग अलग करके लिखना है। ओके, यहाँ पर भी आपको दो शब्द दिए गए हैं, इन दोनों में आपको उपसर्ग जो शब्द है उसको अलग करके लिखना है। और प्रश्न नंबर नौ में आपके मंजूषा है, तो जो रिक्त स्थान दिए गए हैं इनको आपको पूरा करना है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या आपके दस है, इसमें अधोलिखित जो संख्यावाची जो शब्द हैं उनको Sanskrit में लिखना है, यानी 140 को Sanskrit में कैसे लिखा जाएगा, 2021 को Sanskrit में कैसे लिखा जाएगा। और उसके बाद में प्रश्न संख्या 11 है, जिसमें अधोलिखित जो वाक्य हैं उनको रेखांकित पद, इनमें प्रश्नों का निर्माण आपको करना है, तो यहाँ पर भी आपको दो वाक्य दिए गए हैं। ओके, उसके बाद में प्रश्न संख्या 12, अधोलिखित श्लोक से अन्वय कुरुत, यानी आपको श्लोक दिए गए हैं तो इनका कोई अर्थ है वो आपको करना है। और प्रश्न संख्या 13 है, इसमें आपको शुद्ध करके लिखना है, यानी यहाँ पर दो वाक्य आपको दिए गए हैं, इनको आपको शुद्ध करके लिखना है। और प्रश्न संख्या 14 है, इसमें आपको अपने जो पेपर में जो श्लोक नहीं आए हैं उन श्लोक को छोड़कर जो श्लोक आपको याद हैं दो श्लोक आपको लिखने हैं। और पंद्रहवा प्रश्न है, इसका सार आपको हिंदी भाषा में लिखना है, यानी विचित्र साक्षी इति कथाया कथायाम सार हिंदी भाषाएं लिखित, यानी इसका हिंदी भाषा में आपको सार लिखना है। और यह आपके प्रश्न संख्या 16 है, जिसमें पाठ्य पुस्तक पद्यांश है आपके, और इस पद्यांश का भावार्थ आपको Sanskrit में लिखना है। और उसके बाद में खंड स, और खंड स में भी आपके अधोलिखित जो गद्यांश दिया गया है इसका आपको सप्रसंग हिंदी भाषा में आपको अनुवाद करना है, यानी इसका हिंदी भाषा में आपको अनुवाद करना है। ये अथवा वाला भी आपको करना है अच्छे से, ये भी आपको आना चाहिए। और उसके बाद में प्रश्न संख्या 18 है आपके, इसमें अधोलिखित पद्यांश और सप्रसंग हिंदी भाषायाम अनुवाद कुरुत, यह आपके पद्यांश है तो इसका भी आपको हिंदी भाषा में अनुवाद करना है। ओके, और अथवा में भी एक क्वेश्चन है आपके, इसको भी आपको करना है अच्छे से। उसके बाद में प्रश्न संख्या उन्नीस है, अधोलिखित से नाट्य सस्य सप्रसंग हिंदी भाषायाम अनुवाद कुरुत, तो यह आपके एक नाट्य दिया गया है और इसका भी आपको हिंदी भाषा में अनुवाद करना है, ये अथवा वाला भी आपको करना है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या 20, इसमें जो छह वाक्य दिए गए हैं इनको क्रम पूर्वक संयोजन के रूप में आपको लिखना है, अथवा वाला भी आपको करना है। उसके बाद में खंड द, और खंड द में आपके प्रश्न संख्या 21 है कि भवान राजकीय आदर्श उच्च माध्यमिक विद्यालय कंचनपुर से दसमया कक्षाया छात्र राकेश अस्ति, भवतः पिता अतीव निर्धन अस्ति और सौ प्रधानाचार्य शुल्क मुक्त्यर्थम एक प्रार्थना पत्रम लिखतु, यानी इसमें आपको एक प्रार्थना पत्र लिखना है। और अथवा में भी आपको एक क्वेश्चन दिया गया है जिसको आप पढ़ सकते हैं, आपके पत्र है, इसमें आपको पत्र लिखना है कि भवान गोविंद स्वकीय मित्र राजेंद्र प्रति सब विद्यालय से वार्षिकोत्सव विषय अधोलिखित पत्रम मंजूषा पद सहायता पुरुयुत्वा लिखतु, यानी इसमें आपको ये पत्र लिखना है और आप देख सकते हैं इसका टाइटल है। और प्रश्न संख्या 22 है, इसमें आपको मंजूषा दिया गया है, तो इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से पढ़ें। और प्रश्न संख्या 23 है आपके कि अधोलिखितेषु वाक्येषु केसाचन और चतुराणा वाक्याना Sanskrit भाषाएं अनुवाद करोतु, यानी इनमें से आपको छह वाक्य दिए गए हैं, यहाँ पर आपको टोटल छह वाक्य दिए गए हैं, तो इनमें चार जो वाक्य हैं उनका आपको Sanskrit भाषा में क्या करना है, अनुवाद करना है। और इसी मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग आपके बोर्ड परीक्षा 2022 में Sanskrit का पेपर आने वाला है और काफ़ी क्वेश्चंस इसी मॉडल पेपर में आपको, इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं ऑल क्वेश्चंस आपको अच्छे से तैयार करने हैं। और बोर्ड परीक्षा 2022 में Sanskrit के पेपर में इसी मॉडल पेपर से काफ़ी क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।